हाँ सभी को मेरा नमस्कार और गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? और मैं अच्छी हूँ और स्वागत है आपका मेरे चैनल Madhu ke Vlogs में। तो फ्रेंड्स, आज मैं जा रही हूँ सुबह के टाइम पर अपने स्कूल में, क्योंकि कुछ वहाँ काम है, कुछ टीसी वगैरह काटनी है, तो कुछ इस तरीके का काम अचानक ही आ गया था, तो फ़ोन आया रात ही, तो मुझे अब सुबह जाना है और मैं हो गई हूँ तैयार सारा काम अपना करके। और मैंने कहा चलो ब्लॉग कर लेती हूँ यहीं से स्टार्ट, क्योंकि फिर पूरे दिन भर में ऐसे ही होता है कि ब्लॉग स्टार्ट करने का टाइम मिले या ना मिले। और कल भी मैं ब्लॉग नहीं डाल पाई थी, तो इसी करके मैंने आज जो है ब्लॉग स्टार्ट कर लिया था। तो मैंने कहा चलो मैंने नहाने धोने के बाद जो है आपसे बात कर लेती हूँ। और जो है आ, बस यही था, बस मैंने कहा चोटी कर लेती हूँ टाइट से, क्योंकि बाल ना सर्दियों में मुझे बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं, क्योंकि उलझ जाते हैं ये। और गर्म कपड़े वगैरह पहनने हो या शॉल वगैरह ले लो तो उसकी वजह से भी और भी ज़्यादा मतलब आपस में उलझ जाते हैं और बहुत ज़्यादा टूटते हैं बाल सर्दियों के अंदर मेरे। तो बस इसी तरीके से यही काम किया है कि अपने बालों को मैंने टाइट से बांध लिया है और उसका जूड़ा कर दूँगी, जिससे पूरे दिन भर मतलब कहीं कुछ भी करो तो ये सेट रहते हैं। और जब लेटते हैं ना तभी थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, नहीं तो बस अगर हमारा लेटने का काम नहीं है, इधर उधर हम जाने वाने का काम ही है, तो बिल्कुल सेट रहते हैं। तो मैंने कर लिया चोटी और देखिए मेरे रूम का अभी मतलब लुक चेंज हो गया है ना बहुत ज़्यादा, तो पता ही नहीं चलता। मुझे ये लगता है कि नहीं मैं कुछ नए से घर में आ गई हूँ <laughs> तो जो है कुछ चेंज सा हो गया है। और ये देखिए मैंने बना ली है चोटी और इसको कर दिया है टाइट, अब ये खुलेगा भी नहीं और पूरे दिन भर ऐसे ही रहने वाला है। और बस थोड़ा सा हल्का हल्का सा ये लूज हो जाता है, क्योंकि मैंने लगा रखा है तेल बालों में, तो बाल सेट हो गए हैं। तो मैंने कहा चलो इसको ये अच्छा सा नहीं लगता है लटकी हुई चोटी सी, तो मैंने कहा इसका जूड़ा बांध लेती हूँ। और ये देखिए मैंने बांध लिया है जूड़ा और इसको टिके रहने के लिए इसमें लगा लेती हूँ एक क्लेचर। तो देखिए कैसा लग रहा है मेरा क्लेचर और मेरा जूड़ा, अच्छा लग रहा है ना। तो फ्रेंड बस हो गई हूँ मैं तैयार, बस यही तैयार, इतनी ही तैयार हो पाती हूँ मैं। और मैंने कहा चलो जाते वक्त थोड़ी सी पी लेती हूँ चाय, क्योंकि आने में हो जाएगी देर और देर सवेर का कुछ पता चलता नहीं है कि कितनी देर हो जाएगी। तो मैंने कहा थोड़ी चाय बना के पी लेती हूँ। तो बस यही आपके साथ शेयर कर रही थी। और मैंने कहा चलो चाय के साथ एक दो बिस्किट वगैरह खाऊँ, या फिर कहा कि नहीं मेरा मन सुबह ना कुछ खाने को करता ही नहीं है, बस यही प्रॉब्लम होती है। तो मैंने कहा चलो अपने मोबाइल वगैरह में मैं देख रही थी कि क्या मतलब हुआ है क्या नहीं हुआ है, क्योंकि आदत ख़राब है ना कि हम ज़रा सी देर भी खाली बैठते हैं तो हमारे हाथ सीधे मोबाइल पे जाते हैं।
तो फ्रेंड बस यही यही रूटीन रहता है हमारा सुबह का भी, शाम का भी और ली जा रही है चाय की चुस्कियाँ। तो चलते हैं हम लोग अब, मिलते हैं बाद में वहाँ से आने के बाद। तो फ्रेंड बस मैंने वहाँ से आने के बाद कर लिया है अपना नहाने धोने का काम और बस अब बना रही हूँ मैं ना सोच रही थी चाय बनाऊँ तो फिर मुझे ध्यान आया कि जो है सुबह मैं आटा गूंद के चली गई थी मेथी मेथी का पराठों के लिए। तो मैंने कहा चलो चाय क्या बनानी है बार बार तो बना लेती हूँ मेथी के पराठे और चाय। चाय तो फ्रेंड मैंने बनाने के लिए रख दी है चाय और यहाँ मैंने आटा निकाल लिया है बाहर और इनका फटाफट से जो है पराठे गरम गरम बनाती हूँ और इनको दे देती हूँ, बेटे को दे दूँगी। और बाकी फिर मैं तो आराम से पराठे वगैरह तभी खाऊँगी जब मेरा सारे बन जाएँगे। तो बच्चों को गरम गरम दे दो तो ठीक है, एक तो पता चल जाता है क्योंकि ठंडे पराठे फिर अच्छे भी नहीं लगते। तो बस इसी करके मैंने फटाफट से चाय कंप्लीट मतलब उसमें सब कुछ डाल दिया था और मैंने कहा इधर इधर पराठे बनाना शुरू कर देती हूँ क्योंकि पराठा बनता रहेगा और बच्चों को देती रहूँगी तो बस फटाफट से काम निपट जाएगा। तो बस यहाँ बना रही हूँ मैं पराठे। तो देखिए आटा वाटा मैं सब गूंद के गई हुई थी क्योंकि आ करना फिर मन नहीं करता बिल्कुल भी काम करने को। तो आज मैंने tripod यहाँ लगा रखा है तो देखा कि यहाँ से थोड़ा सा ना बेलते हुए भी दिख रहा है और तवा भी दिख रहा है। तो मैंने कहा यार यहीं से हम लोग जो है वीडियो बनाते हैं। तो देखिए यहाँ से ना दोनों चीज़ें मतलब थोड़ा थोड़ा दिख रही हैं कि रोटी बेलते हुए भी दिखाई दे रहे हैं और जो है हम लोग इसको पराठे अभी बनाते हुए दिखाई दे जाएगा। तो बस यही था। तो क्योंकि ये शॉर्टकट काम वही वाली बात है कि आपको दीदी हमेशा शॉर्टकट करती हैं। तो भाई देखिए जब ज़िंदगी हमारी इस तरीके की है तो हम क्या करें, आ, क्योंकि अचानक ही जाना पड़ता है तो एक आता जाने के लिए और फिर करने वाला कोई भी नहीं, पीछे से बच्चों के भरोसे तो कुछ नहीं छोड़ सकते ना। तो इधर बन रही है रोटी, उधर बन रही है चाय और तेल ना निकला हुआ नहीं है, निकला हुआ तो थोड़ा तेल तो निकला हुआ है लेकिन गरम करा हुआ नहीं है, तो मैं बिना गरम करे हुए तेल के पराठे नहीं बनाती हूँ। तो इसी करके मैं बना रही हूँ मतलब देसी घी के पराठे। तो आ जाइए आप लोग भी, गरम गरम पराठे बन रहे हैं और खा लीजिएगा। तो बस पहला पराठा बन रहा है तो पहला पराठा तो नहीं दूँगी उसे, तो दूसरा पराठा दूँगी। बस तब तक चाय भी मतलब अच्छे से उबल जाएगी और फिर चाय और पराठा दोनों ही उस फिर उसी हिसाब से बनाऊँगी, क्योंकि ये तो मेथी का तो आटा बच भी जाता है, तो किसी टाइम पे नाश्ते में भूख लगती है या किसी टाइम पे भी भूख लग जाती है तो फटाफट से पराठे बन जाते हैं। तो मैं तो बस इसी करके सर्दी सर्दी ज़्यादातर मेरा यही रहता है, क्योंकि धनिया वनिया के पराठे तो बच्चों को तो नहीं देती हूँ, लेकिन धनिया की भुर्जी वगैरह मैं खाती ज़रूर हूँ। तो बनने लग गया है पराठा, ये देखिए किस तरीके से देसी घी का, देसी घी से ना बहुत ज़्यादा धुआँ सा उठता है, तो मुझे ऐसा लगता है कि हम इसको यूज़ कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा जो है वेस्ट जाता है ये। देखिए कितना धुआँ होता है, और कभी भी तेल के पराठा बनाओ ना इतना धुआँ कभी भी नहीं होता है।
तो सबको पता चल जाता है कि हाँ पराठे बन रहे हैं। <laughs> मतलब धुआँ इतना हो जाता है बाहर, अगर जाल ना हो इतना बड़ा, हमारा तो काफ़ी बड़ा जाल है, जाल ना हो तो अंदर मतलब बिल्कुल इसका जो चिकनाई है वो सभी चीज़ों में बैठ जाती है। तो मैंने पराठा बनने लगा था तो चाय का मैंने वो तेज़ कर दिया था क्योंकि मैंने वो कम में कर रखा था पहले। तो अब ये है दूसरा पराठा। तो अब मैं बेटे को दूँगी इसे तो मैंने कहा फटाफट से चाय को छान लेती हूँ इसे बनाने के बाद और फिर जो है करती हूँ और कुछ काम। मतलब फिर देती रहूँगी, बनाती रहूँगी, यही करती रहूँगी। तो और जो ठंडे ठंडे होते रहेंगे वो मैं खा लूँगी बाद में, मैं तवे में रख देती हूँ एक एक करके, फिर वो करारे होते रहते हैं। गरम तवे में रखते रहो खाने के बाद कि जैसे हमने बंद कर दिया गैस तो फिर उसके बाद अगर हम आ, कैसे ठंडा होगा तो फिर गरम तवे में रख दो तो फिर सही रहता है। तो मैं छान लेती हूँ चाय यहाँ पे क्योंकि पराठा हो चुका है तैयार। और पराठों में ना चाय ज़्यादा चाहिए होती है और फिर अब ये कब से पी नहीं जाएगी इतनी गर्म चाय, क्योंकि वो ठंडी चाय पीता है तो उसके लिए मुझे एक कटोरी रखनी पड़ेगी। और ये पराठा उसे दे के आती हूँ। और ना पराठे बड़ा स्वाद लगता है सर्दियों में, ठंड गरम गरम पराठे हों और बड़े ही टेस्टी लगते हैं। तो इसमें ना थोड़ा सा घी ज़्यादा हो रहा था तो मैंने कहा वो प्लेट में लग जाएगा, कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि प्लेट चाट के तो यूज़ नहीं करी जाएगी। तो हर चीज़ पे ही जो हम मेहनत से, इतनी मेहनत से घी बनता है, आपको पता ही है कितना महँगा दूध हो रहा है फिर, और उसके बाद वेस्ट होता है तो दुख तो होता ही है ना। तो मैंने खाली कटोरी रख दी क्योंकि वो चाय इसी में करके पिएगा थोड़ा थोड़ा सा करके घूट मार के। तो बस उसको दे के आती हूँ पराठे और फिर बनाती हूँ मैं और पराठे बचे हुए, धीरे धीरे यही करके आती हूँ। तो बस फ्रेंड यही है हम हम लोगों की दिनचर्या। मैंने कल आपके साथ मॉर्निंग का अपना रूटीन मतलब शेयर किया था, तो आज ये दोपहर का, सुबह का, इस तरीके से ही पूरे दिन हम लोग बिज़ी होते हैं। और जो हम जो लेडीज़ काम करने वाली होती है ना, उसका भी यही रहता है, बस उसके काम का कहीं बस ये रहता है कि वो बहुत स्पीड से करना होता है। और सारी चीज़, जैसे अभी हाउस वाइफ है तो वही उसी टाइम पे सब्ज़ी काट ली, उसी टाइम पे धो ली, तो हम लोगों को तो सारी चीज़ें पहले स्टोर करके रखनी पड़ती हैं कि सब्जियाँ वगैरह हम लाए हैं तो हमें कट करके रखनी है। और फ़िलहाल तो अभी घर पे ही हैं, ऐसा कुछ नहीं है। और इसे भी पराठे को भी दे आती हूँ उसे गरम गरम। तो लेकिन जब नहीं होते ना तब हम लोगों को करना पड़ता है ऐसा कि एकदम हम दोपहर में आए हैं तो कब तो हम सब्ज़ी काटेंगे, कब हम रोटी मतलब सब्ज़ी बनाएंगे, कब हम रोटी खाएंगे, तो बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो बस इसी तरीके से चल रहा था पराठे खिलाने का काम। तो फ्रेंड्स आप लोग भी आ जाइए, कैसा लगा आपको आज का मेरा ब्लॉग बताइएगा ज़रूर। तो यहाँ बन रहे हैं पराठे, जो एक्स्ट्रा बन रहे थे तो उनको मैं जो है उसमें रख रही थी और उसे मैंने उसको बोल दिया था कि मतलब ख़त्म हो जाए तो मुझे बता दे, क्योंकि वहाँ ढेर लगाने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो बस यहाँ बना रही थी मैं पराठे। तो कैसा लगा आज का ब्लॉग ही देखिए। और मेरा ट्राईपॉड का काम भी बहुत अच्छे से चल रहा है। बिल्कुल साफ़ पिक्चर्स आ रही है और मैं भी स्मार्ट स्मार्ट लग रही हूँ ना। <laughs> और यहाँ बन रहे हैं पराठे। और देखिए कितने स्पीड से मैं पराठे, कितने स्पीड से मैं काम करती हूँ ना। <laughs> तो फ्रेंड तो देखिए कैसे फटाफट फटाफट से पराठे बन रहे हैं। और बस ये हो गए हैं पराठों का काम ख़त्म हो जाएगा, ये मेरा लास्ट पराठा बन रहा है। और अभी ना फिर आटा बच गया है तो मैं इसको रख दूँगी, सुबह के नाश्ते के काम, टाइम काम आ जाता है तो उसको उस टाइम मैं यूज में ले लूँगी। तो ये देखिए कितना धुआँ हो रहा है ना, इससे ज़्यादा मैं इसी वजह से मैं इसको बनाना पसंद नहीं करती हूँ। और यही रीज़न रहता है। तो ये देखिए ये हो गए पराठे तैयार और बस ये एक पराठा और है, उसके बाद जो है फिर सफ़ाई वफाई का काम तो हो गया, काम यहाँ पे कंप्लीट। और प्लीज़ जो मेरे चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा चैनल को। और जो मेरे फ्रेंड हैं प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक का बहुत बड़ा आ, मतलब फ़ोटो फॉल्ट हो रहा है इस टाइम पे। और क्योंकि बिल्कुल लाइक नहीं आ रहे हैं, व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, बड़ा दुख होता है, मन ही नहीं करता है ब्लॉग बनाने का। तो बस ये आटा बच गया था, मैंने इसे रख दिया है डिब्बे में। और ये पराठा भी बन गया है लास्ट। अब यहाँ पे मैं सफ़ाई कर दूँगी और फिर खाना खाने के बाद ही मैं यहाँ पर बर्तन वगैरह धोऊँगी, क्योंकि सर्दियों में भाई यही रूटीन हो जाता है कि बर्तन जो है मुझे वो कपड़ा नहीं मिल रहा था तो मैंने पता नहीं कहाँ रखा हुआ है। तो यही रूटीन होता है सर्दियों में कि वे बर्तन का काम बाद में होता है और गर्मियों में पहले ही हो जाता है, क्योंकि खाना इतना गर्म खाया नहीं जाता। तो बस अब मुझे वो उसका नैपकिन मिल गया था तो मैंने कहा चलो डिब्बे को साफ़ कर देती हूँ, क्योंकि आटे वगैरह के हाथ लगे होते हैं तो फिर बस किसी तरीके से चूहों से और मुझे कॉकरोच से एलर्जी होती है। तो फ्रेंड मिलते हैं अगले ब्लॉग में, नए ब्लॉग में, मतलब कल के एक अच्छा सा ब्लॉग के साथ। तो okay friend, bye, okay, good day.